Hello friend, अमरूद तो आपने नमक और मिर्च पाउडर के साथ बहुत बार खाए होंगे और ये बहुत हेल्दी भी होता है अमरूद और बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि शायद ही आपने कभी बनाई होंगी और खाई होंगी। तो आज मैं आपको amrud ki chutney banana बताऊंगी। तो ये मैंने कच्चे और ताज़े अमरूद लिए हैं और ज़्यादा पका हुआ अमरूद का यूज़ नहीं करना है चटनी बनाने के लिए। और इसमें जो सामान का यूज़ करेंगे तो वो है जीरा, थोड़ा सा स्वाद के हिसाब से सादा नमक, काला नमक, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और ये थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, खट्टा के लिए नींबू और तीन मैंने तीखा के लिए ये हरा मिर्च लिया है। जीरा को मैंने भून लिया है, भुना हुआ जीरा ही इसमें यूज़ करें, अच्छे लगते हैं खाने में। और सबसे पहले अमरूद को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, इसको कट कर लेते हैं। amrud ki chutney बनाने के लिए हमें पका हुआ अमरूद का यूज़ नहीं करना है क्योंकि उसमें कीड़े वगैरह होते हैं और उसके बीज जो होते हैं वो बहुत हार्ड होते हैं फ्रेंड, तो चटनी जो है अच्छी नहीं बनती है। तो आप कच्चे अमरूद का ही यूज़ करें, हल्का जो पका होता है, हल्का कच्चा होता है, उसकी चटनी बहुत टेस्टी लगती है। तो ये देखिए बातों ही बातों में अमरूद कट चुकी है हमारी। और अमरूद के बीज आप चाहें तो निकाल सकते हैं, पर ये मैंने नहीं निकाले हैं क्योंकि अमरूद जो है कच्चा था। और दूसरे प्लेट में जो हमने लहसुन, अदरक, नमक वगैरह निकाल के रखा था उसको भी मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ मिक्सी जार में। और ये खट्टा के लिए आधा नींबू भी इसी में मैं निचोड़ दूँगी, बाद में नहीं निचोड़ूंगी। और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे और ये आधा चम्मच लगभग छोटे चम्मच से मैंने चीनी का यूज़ किया है। इससे जो है तीखा, खट्टा, मीठा सारे फ्लेवर्स में आ जाएंगे। और इसको मैंने पीस लिया है, ये देखिए, और ये बारीकी से बहुत ही महीन पिसा चुका है फ्रेंड। आप चाहें तो amrud ki chutney में हरा धनिया भी इसमें मिक्स करके पीस सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। पर मैंने नहीं पीसा है हरा धनिया को साथ में क्योंकि मुझे सिर्फ amrud ki chutney खानी थी और इसी तरह से मुझे बनानी थी, इसीलिए आप चाहें तो हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। और amrud ki chutney को जो है अगर आप छौंका लगा देते हैं तो और चटनी का टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। तो ये सरसों तेल गर्म करके थोड़ा सा राई, सूखा मिर्च और ये थोड़ा सा कड़ी पत्ता मैंने छौंका तैयार कर दिया है।
और अब इस छौके को अमरूद के ऊपर जो चटनी हमने बना के रखा है उसके ऊपर मैंने डाल दिया है और डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और ये लीजिए हमारी amrud ki chutney जो है खट्टी मीठी तीखी स्पाइसी और मतलब सारी फ्लेवर्स है इसमें फ्रेंड। आपको देख करके मुंह में पानी आ जाएगा। तो इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। मिलते हैं एक नई रेसिपी को लेके, तब तक के लिए thank you for watching, take care, bye bye.